ब्लैक फॉंगस को मारने वाला या हराने वाला एक बहुत ही शांदार बहुत ही कामियाब ग्रेलू आयवेदिक उसका बताने जा रहा हूँ मित्रो इसमें आपको किवल टीम चीजों को लेना है उसमें से पहली चीज है फिटकरी यानि की इसफटी का भस्म नमबर दो पर आपको लेनी है अपनी ही किचन की हल्दी का पाउडर और तीसरी चीज होगी आपकी अपनी किचन का सेंधा नमक और मात्रा कैसे रहेगी सबसे पहले स्थटिका बस्म यनि फिटकरी की बस्म पांच गराम नमबर दो पे हल्दी का पाउडर दस गराम और सेंधा नमक बीस गराम इन तीनों को आप मिला लेंगे और ये त्यार होगी आपका ब्लैक फंगस नाशक मनजल तो वो कोई भी व्यक्ती जो कोविड से पिडित है इस्टिरोइट्स का सेवन कर रहा है अगर वो एंशोर करे चाहे वो आइसोलेशन में है या ऑस्पिटल में अडिमिट है कि वो सुबे उख करके इस पाउडर से चाहे इस पाउडर में थ्वासा पानी मिला करके या बहुत अच्छा होगा कि इसमें दो बुंद सर्सों के तेल डाल करके जो पेश्ट बनेगा उसको अपने जबरों पे लगाए और दो मिनट बाद गरम पानी से कुला कर दे यदि वो ऐसा करता है तो उसके मुँ में ये ब्लेक फंगस ये काली फंगस अपनी जगा नहीं बना पाएगी नमबर दो नाख को काली फंगस से मुक्त रखने के लिए आप दिन में दो बार स्टीम लेजिए और स्टीम लेने के बाद दो बुंद सर्सों के तेल की अपने नाख में डाल लीजिए अगर आपों को सुलक्षित रखना है तो आपको घर का बना गोगरित या कहीं से अच्छी जगा से आप गोगरित ला करके उसको पिगला करके एक दिन में एक बार अपने आप में डोपर की मदद से डालिए विश्वास कीजिए इन तीन कामों को करने वाला ब्लैक फंगस से परिशान नहीं होगा आज इस मुमेंट पे मैं ये आवान करना चाहता हूँ अपने लोगों को भी अपने चिक्रसकों को भी कि वो हॉस्पिटल्स में जहां जहां कोबिट के पेशेंट एडमिट है या वो कोबिट के पेशेंट जो घर में आइसोलेशन में हैं और स्टिरोइट्स का सेवन कर रहे हैं वो करप्या करके इन तीन साधारं कामों को करना शुरू करें so that black fungus उनको तामना कर सके black fungus उनकी आपों की रोशिन न चीन सके black fungus की वज़े से उन्हें बड़ी बड़ी सर्जरी जो अक्सर काम्याब नहीं हो पा रही है वो ना करानी पड़े तो इस मुझके को आप घर-घर पूचाई